वाट सर्चीवों के परदसन के दौराद पुलीस और परदसन कारियों के बीच में जमके ज़रब हुई इस दौराद परदसन कारियों का कुछ पत्थर है वो हमारे संबादा न्यूज बाइसकोप के संबादा रॉमिन को भी लगी है देखे किस तरह से उनके हेलमेट को छती पहुंचाया गया है किस तरह से पत्थर जो है उनके सर पर लगा अगर यह हलमेट नहों होता तो उनका सर फूट जाता और आपको बताएं कि यह न्यूज जो है प्रदसन कारी थे वह किस तरह से उन्होंने पत्थराव किया है उसका एक बस एक नमूना आपको दिखा रहे ह कि किस तरह से हमारी संबादता को चोट लगी है उनके सीसे पर पत्थर टकराया है और उसके बाद उनका सीसा पूट गया और पूरा हेलमेट उनका चकना चूर है देखे किस तरह से आई उनसे बात करते हैं राविन क्या हुआ था आपके साथ देखे यहाँ पर अपनी मांगो को लेकर जो भी बाते हैं आप लोग अपने स्थानों पर गड़न कर जाए और जो कि जिस तरह से आप लोग परदर शाण कर रहे है यह नियम के भीरोध है लेकिन हलाकि इतना बेकाबू हो गयी जो कि लोग जो है कि परदर संकारी जो थे अपनी मांगू को लेकर जिस तरह से उग्रू हो गये जो देखने वाली बात थी जो ज़रब जो हुआ पुलीस और प्रतरसन कारियों के बीच में आप बुरी तरह से घाय लोगे आपके हेलमेट जो है वो बता रहा किस तरह से चोटे लगे किस तरह से पत्तर आपके हेलमेट क्या कहेंगे आपके जी हां मैं यह कहना चाहूंगा जिस तरह से आक्रोस दिखाई जा रही थी सूट करने के दर्वियान काफी पत्तराव और नीटा भी चली जिसके कारण से हमें भी लगी है और कई पुलीश पर शासन को भी लगी है और जिस तरह से दोनों तरफ से पत्त पत्तराव चलाई गई है काफी मतलब देखने वाली चीज है और इतना दिन से मैं खबर केश्श कर रहा हूं लेकिन जिस तरह का जैसा मोहल बना हुआ था जिस तरह का परदर्षन की जा रही थी जिस तरह से इटा जो चलाई जारी थी परदर्षन काडियों के तरफ से यह मौल था और द्रीश था कुछ पल के लिए जैसे लग रहा था कि अब जो है कि जान भी दम छंड मिनुट में कभी भी किसी को जा सकती है जिस तरह से इटा और पत्राव चल रहा था हमें भी मतलब कुछ लगा है हेलमेट भी लगाने के बज़े से कुछ बच गए किस तरह से परदसन कारियों ने आज पत्राव किया है इसका एक नमूना बापकों दिखा रहे थे कि हमारे संबादा था रॉबिन उनको किस तरह से उनके हलमेट तूट चुका है कि हमारे परकास के जा सकती न्यूज बाइस को पटना